जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत आप सभी का Success World MCQ चैनल पर। तो चलिए Bihar police constable, Bihar police driver और बिहार दरोगा पीटी एग्जाम 2022 के लिए One Liner Static Gk का आज क्लास 10 चलेगा। तो आप सभी को डेली सुबह पाँच बजे सिर्फ पाँच मिनट का टाइम देना है और यही पाँच मिनट आगे चलकर एग्जाम में आपको काफ़ी मदद करेगा। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आज आपका प्रश्न संख्या तेईस से चलेगा, यानी कि दो सौ तेईस से चलेगा। इससे पहले दो सौ प्रश्न हो चुका है और वो दो सौ प्रश्न भी इसी पीडीएफ में है। और जैसे ही आपके टोटल पाँच सौ प्रश्न पूरे हो जाते हैं इसका पीडीएफ दे दिया जाएगा। पीडीएफ कहाँ पर मिलेगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, जाइए ज्वाइन कर लीजिए, वहीं पर जाकर आप इसका पीडीएफ बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो क्वेश्चन है, निकोलो कोटी नामक इटावली यात्री किसके शासनकाल में भारत आया था? इसका सही जवाब है देवराय प्रथम में, याद रखना है। और यह जो था ये इटली का यात्री था। कहाँ का यात्री था? निकोलो कोटी इटली का यात्री था, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न पदाधिकारियों के द्वारा पद ग्रहण के समय ली जाने वाली शपथ का उल्लेख है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सही जवाब है तीसरी अनुसूची। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, सर्वप्रथम जीन शब्द का प्रयोग किसने किया था? सही जवाब है जोहानसन ने, याद रखना है जोहानसन ने सर्वप्रथम जीन शब्द का प्रयोग किया था। अगर आपसे पूछे कि अनुवांशिकता का जनक कौन है तो याद रखना है ग्रेगर जॉन मेंडल जो है, ग्रेगर जोहान मेंडल जो है ये अनुवांशिकता के जनक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जालियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वायसराय कौन था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सही जवाब है लॉर्ड चेम्सफोर्ड, याद रखना है। और जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। और लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में ही उन्नीस सौ उन्नीस में रॉलेट एक्ट पारित हुआ था, ध्यान रखना है। चलिए देखते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, भारतीय संविधान में न्यायपालिका की स्वतंत्रता किस देश के संविधान से लिया गया है? इसका सही जवाब है यूएसए के संविधान से, याद रखना है यूएसए के संविधान से भारतीय संविधान में न्यायपालिका की स्वतंत्रता ली गई है। इससे रिलेटेड और भी प्रश्न है, जैसे कि संसदात्मक प्रणाली पूछे तो ब्रिटेन से याद रखना है। अगर आपसे पूछे कि एकल नागरिकता किस देश के संविधान से लिया है तो इंग्लैंड यानी कि ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत पूछे तो आयरलैंड देश के संविधान से लिया गया है। और अगर आपसे पूछे कि संघात्मक विशेषताएं तो याद रखना है कनाडा देश के संविधान से लिया गया है। चलिए आगे क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंगल बॉन्ड सी एच ओ अभिक्रियाशील मूलक का नाम क्या है? इसका सही जवाब है एल्डिहाइड, याद रखना। अगर आपसे पूछे सिंगल बॉन्ड ओ किसका है? ईथर का है। सी डबल बॉन्ड ओ किसका है? कीटोन का है। सिंगल बॉन्ड ओ एच किसका है? अल्कोहल का। इन सभी को याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, बिहार का सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? पूछा गया प्रश्न है, सही जवाब है रोहतास जिला। रोहतास के बाद दूसरा सबसे ज़्यादा साक्षरता दर वाला जिला पूछे तो पटना हो जाएगा, कितना है? तो सत्तर दशमलव आठ प्रतिशत है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, पृथ्वी दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर है 22 अप्रैल को। 22 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड की स्थापना कब की गई थी? राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एन एस जी पूछा जा रहा है, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की स्थापना, तो याद रखना है 22 सितंबर 1986 को। हेडक्वार्टर पूछे तो नई दिल्ली हो जाएगा, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, राजस्थान में स्थित जो क्षेत्रीय खदान ये किसके लिए प्रसिद्ध है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका सही जवाब है तांबा के लिए प्रसिद्ध है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, लैंड ऑफ थंडरबोल्ट के नाम से किस देश को जाना जाता है? सही जवाब है भूटान देश को। याद रखना है भूटान देश को लैंड ऑफ थंडरबोल्ट के नाम से जाना जाता है। वही अगर आपसे पूछे कि लैंड ऑफ व्हाइट एलिफेंट ये किस देश को किस देश के नाम से जाना जाता है, तो थाईलैंड याद रखना है। थाईलैंड जो देश है ये लैंड ऑफ व्हाइट एलिफेंट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, बोरेक्स किसका अयस्क है? याद रखना है बोरेक्स जो है ये सोडियम का अयस्क है। इससे रिलेटेड प्रश्न है, जैसे कार्नेलाइट किसका अयस्क है? मैग्नीशियम का है। डोलोमाइट किसका है? मैग्नीशियम का है। क्रायोलाइट किसका है? मैग्नीशियम का है। बॉक्साइट किसका है? एल्युमिनियम का है। ध्यान रखना इन सभी को, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, रूसी क्रांति के समय रूस का शासक कौन था? सही जवाब है जार निकोलस द्वितीय। रखना है जार निकोलस द्वितीय रूसी क्रांति के समय रूस का शासक था। आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि रूस की क्रांति कब हुई थी। देखते हैं कितने बच्चे आंसर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, सल्तनत काल में मंत्री परिषद को क्या कहा जाता था? याद रखना है मजलिस ई मजलिस ए खलवत के नाम से जाना जाता है सल्तनत काल में मंत्री परिषद को, ध्यान रखना है। यहाँ पे ई नहीं होगा, ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, एक डिग्री देशांतर की दूरी तय करने में पृथ्वी को कितना समय लगता है? तो देखिए इसको निकाला कैसे जाता है, तो सबसे पहले ध्यान रखिए 360 डिग्री याद रखना है, 360 डिग्री की दूरी तय करने में पृथ्वी को लगता है 24 घंटा, ठीक है। तो यहाँ मिनट में पूछा रहा है तो यहाँ पे 60 से गुना कर देंगे तो कितना, एक डिग्री पूछा रहा है तो एक डिग्री के लिए कितना हो जाएगा, यहाँ पे लिख के बताते हैं, तो 24 इंटू साठ और अपॉन कितना हो जाएगा 360, तो 60 से 360 को काटेंगे 6 आ जाएगा, 6 से 24 को काटेंगे 4 हो जाएगा, यानी कि 4 मिनट का समय लगता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, पृथ्वी का अक्ष इसकी कक्षा के सापेक्ष कितना कोण बनाता है? सही जवाब है साढ़े छियासठ डिग्री का बनाता है। वही अगर आपसे पूछे कि पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना डिग्री झुकी हुई है तो साढ़े तेईस डिग्री ऐसे लिखा जाता है, साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ने वाली नहर कौन सी है? सही जवाब है सुएज नहर, याद रखना है। सुएज नहर क्या करता है? लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ता है और ये कहाँ पर है? मिस्र में है। इसका निर्माण कब हुआ? अठारह सौ उनहत्तर में। राष्ट्रीयकरण कब हुआ? कब हुआ? उन्नीस सौ छप्पन में, मिस्र की सहायता से, ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, जेंदा अवेस्ता किस धर्म का धार्मिक ग्रंथ है? सही जवाब है पारसी का। अगर आपसे पूछे कि पारसी धर्म का पैगंबर किसे कहा जाता है तो जरथुष्ट्र को कहा जाता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? सही जवाब है अशोक के शासनकाल में हुआ था। देखिए पहला पूछे तो कहाँ हुआ था? राजगीर में हुआ था। किसके शासनकाल में? अजातशत्रु के शासनकाल में। दूसरा वैशाली में, किसके शासनकाल में? कालाशोक के शासनकाल में। तीसरा पाटलिपुत्र अशोक के शासनकाल में। चौथा कुंडलवन कश्मीर कनिष्क के शासनकाल में। तो पूछा जा रहा है तृतीय तो किसके शासनकाल में? अशोक के शासनकाल में हुआ था, याद रखना है पाटलिपुत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथि से किसका स्राव होता है? सही जवाब है हार्मोन का स्राव होता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सही जवाब है इटली के रोम में, याद रखना है। इसकी स्थापना पूछे तो 1945 में खाद्य और कृषि संगठन का स्थापना हुआ था, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, गंगा डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कब घोषित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही जवाब है 5 अक्टूबर 2009 को। वही अगर आपसे पूछे कि गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया तो याद रखना है 4 नवंबर 2008 को। दोनों को याद रखना है, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ताशकंद समझौता कब हुआ था? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? एक प्रश्न यहाँ पे छूट रहा है, सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो याद रखना है बांग्लादेश के ढाका में सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन हुआ था। सार्क की स्थापना पूछे तो 1985 हो जाएगा। सार्क को ऐसे लिखा जाता है S A A R C, याद रखना है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नेपाल के काठमांडू में, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ताशकंद समझौता कब हुआ था? सही जवाब है 1966 में ताशकंद समझौता हुआ था। शिमला समझौता पूछे तो 1972 में, पंचशील समझौता पूछे तो उन्नीस सौ चौवन में। सभी को याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। और सार्क का फुल फॉर्म क्या होता है? तो South Asian Association for Regional Cooperation होता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, प्रकृति में सबसे सशक्त बल कौन है? तो सही जवाब है नाभिकीय बल, याद रखना है नाभिकीय बल जो है ये प्रकृति में सबसे सशक्त बल है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, बिहार में राष्ट्रपति शासन प्रथम बार कब लागू किया गया? सही जवाब हो जाएगा 26 जून 1968 को। यहाँ पे जनवरी या जून कर लीजिए, 26 जून 1968 को। और बिहार में अब तक 8 बार राष्ट्रपति शासन लगाया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में मूल कर्तव्य का उल्लेख किया गया है? सही जवाब है अनुच्छेद इक्यावन को में। भाग पूछे तो भाग चार को में हो जाएगा। और मूल कर्तव्य कितने हैं? ग्यारह है। और इसे किस देश के संविधान से लिया गया है? तो रूस देश के संविधान से लिया गया है, याद रखना है। एक होता है मूल कर्तव्य और एक होता है मौलिक, याद रखना है मौलिक अधिकार। तो मौलिक अधिकार को यूएसए के संविधान से लिया गया है, लेकिन मूल कर्तव्य को रूस के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1922 में गया के इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? सही जवाब है चितरंजन दास ने। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नागार्जुन सागर बहुउद्देश्य परियोजना किस नदी पर स्थित है? सही जवाब है कृष्णा नदी पर स्थित है। यह प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसको देता है? सही जवाब है लोकसभा के उपाध्यक्ष को। अगर लोकसभा के उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र देना चाहे तो किसको देगा? लोकसभा के अध्यक्ष को। दोनों विपरीत है, ध्यान रखना है। तो आज के सेशन के लिए इतना ही। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो सेशन को जरूर लाइक करें।